सर्दी के मौसम में बाल धोना किसी बड़े चैलेंज से कम नहीं होता वहीं शेंपू करने के बाद बाल जल्दी सूपते भी नहीं है ऐसे में जाधा तर लोग हेर वाश करने के बाल ड्रायर की मदद से बालों को तुरन सुखा ले दे हाला कि अगर आप सर्दियों में अकसर हेर ड्रायर का इस्तमाल करते हैं तो आपके लिए कुछ बाते जान लेना है बेहत ज़रूरी है ड्रायर से आपके बाल आसानी से सुख जाते हैं लेकिन हेर ड्रायर का इस्तमाल सर्दियों में बालों की ड्रायनेस को चिगर कर सकता है ऐसे में hair dryer use करने से पहले कुछ बातों को ध्यान दे ताकि बाल damage ना हो और किसी भी तरह की समस्या से बचा जा सके इस बारे में कुछ tips जान लीजिए बालों में hair dryer इस्तमाल करने से पहले परियाप दूरी का खास ख्याल रखें बता दें कि जाधा पास से hair dryer use करने से बाल damage हो जाते हैं साथी बालों की dryness में भी आपको इजाफ़ा देखने को मिल सकता है और hair fall की समस्या भी बढ़ सकती है इसलिए सर्दियों में बालों को सुखाते समय dryer को बालों से 6-9 इंच की दूरी पर रखना बहतर हैगा hair serum try करें hair dryer की direct heat damage बालों को trigger कर सकती है ऐसे बालों को dryer की heat से protect करने के लिए आप hair serum की help ले सकते हैं hair dryer इस्तमाल करने से पहले बालों में serum लगाने से बालों का moisture maintain रहता है और बाल मुलायम दिखते हैं shampoo के बाद conditioner ज़रूर लगाएं conditioner बालों को नरिश करके dryer की heat से सुरक्षित रखने का भी काम करता है ऐसे मिश्यंदू के बाद बालों में conditioner लगाकर आपना सिर्फ बालों को damage होनी से बचा सकते हैं बलकि सर्दियों में भी बालों को soft, shiny और healthy रख सकते हैं hair type पर focus जरूर करें बालों में hair dry का इस्तमाल करने से पहले बालों के type पर ध्यान देना बेहत जरूरी है बतादे कि जो normal बालों को hair dryer से असानी से सुखाया जा सकता है वहीं curly बालों को सुखने में बहुत समय लगता है ऐसे में आप hair type के अनुसार ड्रायर का temperature सेच करके बालों को असानी से सुखा सकते हैं तो इस बार hair dryer का use इन tips की मदद से करें बाल आपके damage नहीं होंगे